जैशी सितरा पांच अगस्त से लेकर के ग्यारह अगस्त तक का ही जो समय है यह जो सब्ता है यह आप से दिके लिए कैसा जाएगा इस बारे में आज के इस वीडियो में आप चर्चा कर रहे हैं आपका सब्ताहिक राशीफल क्या होगा विटली राशीफल क्या होगा विटली होरोस्कोप क्या होगा यह मैं आपको आज के इस वीडियो में पताने जा रहा हूँ तो विस्ताव से मैं यहाँ पर आपको बताऊँगा मुझे विश्वा से कि आप भी बहुत धेरी के साथ और बहुत इंतजार के साथ मेरे नाशीफल का इंतजार करते हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद और आपके जब कमेंट्स मैं पढ़ता हूँ तो बहुत अच्छा लगता है यह मैं कॉमेंट्स वैसे देखो क्या है ना लगबग लगग 10 लाख दर्शक जूड़े हुए है इंस्टाग्राम, फिस्बूक, यूट्यूब अलग-अलग सोशल मेडिया प्रेटफॉर्म को मिला लेता हूँ तो सारे कमेंट्स पढ़ना तो पॉसिबल नहीं पपाता है लेकिन मैं जो भी कमेंट्स पढ़ता हूँ उसका स्क्रिंशॉट ज़रूर ले लेता हूँ और वो इंस्टाग्राम पर हाइलाइट एक है जगह है तो वहाँ पर जाकर के लगा देता हूँ तो ये वज़ाई यह है कि जब आप मुझे कहते हैं कि आपका राशीफल हम पर 100% सटिक बैठा तो मैं उसको अपना उत्साह मानता हूँ उसको अपना रिवार्ड मानता हूँ उसको अपनी अर्णिंग मानता हूँ क्योंकि मैं आपको कुछ राशीफल दे रहा हूँ बता रहा हूँ इतना समय लगा रहा हूँ कोई मुझे पैसे तो मिल ले रहे हैं और और ना मैं पैसो के लिए बना भी रहा हूँ, मैं पैसो के लिए तो बना भी नहीं रहा हूँ, लेकिन आप जब कहते हैं कि 100% हम पर सटिक बैठा तो यही मेरा पैसा होता है, यही मेरा reward होता है तो राशिफल आपको यहाँ पर free में मिल रहा है लेगिन आपका comment जो है वो मेरे लिए धन का काम कर रहा है तो comment करते रही है चलिए, आगे बढ़ते हैं और मेश राशी से लेकर के मीनी राशी तक जो भी आपकी राशी है, उस राशी के आधार पर मैं आपको आपका सापताहिक राशी फल weekly राशी फल बताता हूँ तो सबसे पहले मेश राशी से शुरुआत करते हैं मेश राशी वालों करें कहूँगा कि खर्चे ज्यादा होंगे हाँ, आपने खर्चों पर ध्यान रखें खर्चों पर सहियम बढ़ते देखिए खर्चे तो होंगे ये बाद तो है, लेकिन आपने कहीं रिस्की इंवेस्मेंट किया कहीं शेयर मार्केट में पैसा लगाया तो वो भी इस समय लॉस हो सकता है तो ये भी एक बात मुझे आपके लिए अपर बंते भी नजर आती है एक चीजी होगे अच्छा, दुसरी बात ये कि कोई यदि उधार मांग रहा है तो या तो उसके हाथ चोर देजिए मत देजिए और यदि देना जरूरी है तो दान कीजिए दान करना मतलब गया ये दुसरी बात तिसरी बात ये कि यदि आपको कोई महंगी वस्तु खरिदने का मन है वो महंगी वस्तु कुछ भी घर की हो सकती है फ्रीज हो सकता है ऐसी हो सकता है जो भी है तो आपका मन है तो आभी आप इस सप्ता रुप जाएए थोड़ा समय निकाल दीजिए एक सप्ता का समय उसके बाद फिर खरी दिएगा गाड़ी वगेरा या भूमी या घर या यह खरीदने के लिए यह समाई यह सप्ता अच्छा नहीं है स्वौस्थ का ध्यान रखना आपको बहुत ज़़ा ज़रूरी है हील्थ कहीं न कहीं टावरडोल होसकती है आपको तंग कर सकती है परिष्यान कर सकती यह विशेश ताहर पार आपको कोई शिकायत है शिकायत मतलब किसी-किसी को digestive system related problem रहते, किसी को diabetes की problem है, किसी को हटियों की problem है, जो भी यह सब की अपनी-पनी problems है तो जो problems आपको लगातार होती है या वो रही है उसका विशेश ध्यान इस समय आपको रखना पड़ेगा हाला कि एक बात में जरूर कहूंगा कि आए होती रहेगी, पैसा आते रहेगा, बिजनस चलता रहेगा मैंने कहा खर्चे होंगे, इसका मतलब यह नहीं है कि आपको नौकरी में problem है, आकर केरियर में problem है केरियर में कोई problem नहीं है, केरियर आपका अच्छा है, उल्टा यह हो सकता है कि यदि आप increment, appraisal चाहते हों, यदि आप promotion चाहते हों, तो इसके योग भी मुझे दिखते हैं, प्रतिष्ठा में प्रद्धी के योग मुझे आपके लहीं हैं पर बनते हों नौकरी के साथ-साथ यदि बिजनस भी आप करते हैं, तो बिजनस में भी जो routine investments आप कर रहे हैं, तो उसका आ मनाफा ज़रूर देखने को मिलेगा, customers, clients जो हैं, वो regular रहेंगे, कोई दिक्कत की बात मुझे नहीं देती, तो regular investments की जिए, लेकिन जिसे business में होता है, नाया प्रांच कुछ open कर लेंगे, या कुछ बहुत बड़ा निवेश कर देंगे, business की हमारी लागत, एक example की बात करना ह की business की लागत जो है, वो 10 लाग रुपए है, और उसमें पांच लाग का और अचानकी सब्ता ही निवेश कर दिया, तो ऐसा नहीं है, अभी थोड़ा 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 जो normal निवेश कर रहा है, वही निवेश की जिए, risk investments ना कीजिए, बस ये कहूँगा मैं बात करते हैं, और रशेब राशी वालों के लिए कहूँगा कि नए दोस्तों का मिलना हो सकता है, नए रिष्टेदारों का मिलना हो सकता है, रिष्टेदारों के मिलने का मतलब ये भी होता है कि आपका विवाहता है हो, या आपके घर परिवार में किसी का विवाहता है हो, रिष्टेदार तो विवाहा से ही बनते हैं, रिष्टेदार कैसे बनेंगे, या तो आपके विवाता है हो जाए, आपके घर पर विवार में किसी का विवाता है हो जाए, तो हाँ, ऐसा मुझे आपके साथ यहाँ पर बनता हुआ नजर आता है, एक चीज यह, दूसरी बात य ये कि मागलिककार्य मागलिक प्रसंग के यूग बनते वे नज़र आते हैं, अलोंकि एस समय ज़्रार्पण मास श्रावन मास में विवाह इत्यादी नहीं होते है, लेकिन आजकल के जो बड़े है बर्थडे यही अपने आप में मांगलिक प्रसंग से कम नहीं है मुझे बात मैंने आपको एक बार और बताया था इसी प्रकार का एक्जामपल दिया था अभी और ऐसा ही मुझे दो तीन बार और देखने को मिला भी जस्ट कल की बाते मैं एक बड़े में से आया तो उनके यहां उन्होंने दीन में सत्तिनारण जी की कथा रखी बहुत अच्छी बात है कुछ यग्य हवन भी उन्होंने करवाया दो से तीन घंटे का रुद्राभिशेक लगू चोटा से मतलब अभिशेक था श्री महादेव जी का वो सुबह से उनक् फिर पाटी दी तो में दोनों में इन्वैट था सुबह भी इन्वैट रात में भी शाम में भी इन्वैटिट था तो मुझे मतलब ऐसा लगा कि मैं जब से शादी में ही आयरू हूँ या किसी के कोई बड़े फंक्शन में आयर nog ग्रप्रविश में आयरू किसी के मैं उमने यह बहुत अच्छी बात मुझे लगी मैं खर्चे को लेकर कि उत्रा फेवर में नहीं रहता हूं लेकिन फिर भी इसको मैं एक प्रकार के मांगलिक कारी कह सकता हूं तो वैसे कुछ योग आपके साथ भी हो सकते हैं यात्राओं के योग बंदे नजर आते हैं जिन देशों से व्यात्रा कर रहे हैं उन्हों देशन में आपको लाब भी मिलेगा यह बहुत अच्छी बात है परिवार का साथ भरपुन मिलेगा आर्थिक द्रश्टिकों से यह समय मुझे अच्छा दिखता है आर्थिक इस्तितियां आपकी अच्छी रहेंगी मजबूत रहेंगी यह ब बहुत अच्छा है प्रिश्ब राशी मित्रुन राशी के बारे में बात करते हैं मित्रुन राशी वालों के लिए कहूंगा कि शारीरिक कष्ट हो सकता है अपने शारीरिक स्वास्त का ध्यान दे हैल्थ कहीं डावर्डोल हो सकती है विशेश तोरपर नंबी बिमारी है कहीं मन में सता सकती है कहीं ऐसा न हो जाए कहीं वैसा न हो जाए ऐसा हो गया तो वैसा हो गया तो इस प्रकार के स्थितियां इस प्रकार के चिंताएं कहीं न कहीं सताती हुई मुझे आपके लिए नजर आती है लेकिन मैं बात बताओं यह एस लॉजिका नहीं है लेकिन प एक्स्ट्रा एफर्ट्स कहीं लगाते हैं तो जरूरी नहीं कि उन एक्स्ट्रा एफर्ट्स से वो चीज मिली अब बहुत सारे महान लोगों को देखेंगे वो क्रिकेट में हो वो सिंगिंग में हो वो वो इसमें राजनीती में हो किसी भी सेक्टर में हो वो बिल्कुल बहुत कम effort लगाते हैं और उन्हों काम हो जाता है तो यह जो इस्थिती है ना यह जो चीज है इसमें वो चिंता तनाव नहीं करते हैं अपने काम को ले करके और चिंता तनाव नहीं करते हैं तो उन्हों काम बहुत effortlessly और बहुत अच्छे से होता है क्योंकि उनकी किस्मत वहाँ पर ह पड़ता है लेकिन चिंता तनाव करने से कुछ नहीं मिलता है अब मैं ऐसा कुछ भी नहीं कि बहुत चिंता करना पड़ेगा तो चिंता तनाव को अपनी दिमाग से निकालिए भवन भूमी गाड़ी वहन आप खरीद सकते हैं यह बात मैं आपसे जरूर कोंगा आर्थिक द् बजबूत करवाने वाला यह समय है तो इसका मतलब क्या इसका मतलब यह कि नौकरी में इंक्रिमेंट हो सकता है बिजनस आपका अच्छा चल सकता है आप पैतरक संपत्य के इच्छोग है तो वहां से आपको संपत्य आ सकते हैं कोई निवेश करना चा रहे हैं वह आपको ब थोड़ा ध्यान देना है और फिजूल में mental anxiety में आओगे तो फिर देखो कुछ अच्छा भी होगा ना उसको enjoy नहीं कर पाओगे तो mental anxiety को आप निकालिए जिससे स्वास्त आधर स्वास्त तो वैसे ही सुदर जाएगा और फिर इन जन्रों ध्यान दीजिए अपनी हां देग द्रश्टिकोन से चिंता तनाव की स्थितिया कही न कहीं हो सकती है परिवार के सदस्यों को लेकर के कही न कहीं चिंतित रह सकते हैं अब देखो सबके अपने अलग-अलग चिंता हो सकती है किसी कोई बच्चों को लेकर के चिंतित है कोई कोई अपने पती-पत्री को लेकर के चिंतित हैं तो सबकी अपनी अपनी अलग अलग चिंताएं हैं तो जो भी है थोड़ा वो चिंताएं हो सकती है घर में लेकिन मैं एक बाद आप उसे कहता हूं कि आई ये वक्त पढ़ाई लिखाई के द्रश्टिकोंड से अच्छा वक्त है विशेश तोर पर यदि आप ए विशल्ट आपका अच्छा हैगा आप जो भी एक्जाम देने जा रहे हैं उसमें आपको लाग मिलेगा तो अच्छा वक्त है ये इस समय का फायदा उठाईए महनत तो करना ही है महनत कीजिए और सफल बनिए करकर आशी वालों के लिए विजूल की चिंता तनाओं को ज़र अध्यात्मिकता में भी आईए सत्संग कीजिए सत्संग का मतलब क्या होता है सच्छे संतों का संग संतों की बात हम कर रहे हैं आजकल कथा वाचकों को सुनना भी सत्संग कहलाता है कथा वाचकों को सुनना सत्संग नहीं है उसका कोई फल नहीं मिलता है कथा कि अलग और और आप प्रोड़क्टिवीटी अपनी बहुत ची कर पाएंगे शिच बार ने करकर राशी के भात कर दो बाकते हैं कि अब युदि काहिए पत्तंत हैं यह दो, नहीं है तो बहुत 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 opposed दूर्स कि अ livre me नहीं जा रहे हैं अभी ना जाएं इस बात का मेरी ध्यान पर यातराओं के यूफ form बन नजर आते हैं लेगन बन जा रहा नहीं चाहिए यह मैं कवा हन से कर्ष्ट बंटा हो नजर आता है यात्रा से कर्ष्ट बन मं बन आपने आर्थिक दृष्टिकों से यह समय अच्छा है, मतलब आपके नौकरी के दृष्टिकों से आप नौकरी आप अरड़ी कर रहे हैं, इंक्रिमेंट अप्रेजल प्रमोशन चाहते हैं, तो हां हो सकता है, या फिर मैं यह भी कहूंगा कि बिजनस आप करते हैं, तो वहाँ पर भ आपको इस समय लाब मिलेगा, तो अच्छा समय है, मन में थोड़े चिंता तनाओ की इस्ति कही न कहीं बनी रह सकती है, ऐसा न हो जाए, वैसा न हो जाए, ऐसा हो पया तो क्या करेंगे, वैसा हो पया तो क्या करेंगे, तो इस प्रकार की इस्ति कहीं न कहीं बनी रह सकती ह लेकिन मैं आपसे यहाँ पर यह बात कहा देता हूं कि वाहन मतलब यात्राओं को छोड़ दिया जाए तो आपके लिए यह समय बिलकुल खराब नहीं है बहुत अच्छा समय है रिटन दिलाने वाला समय है पारिवरिक तौर पर परिवार का साथ दिलवाने वाला समय है धन के द्रश्टी कौन से धन को पढ़ाने वाला समय है प्रतिष्ठा के द्रश्टी कौन से प्रतिष्ठा को पढ़ाने वाला समय है स्वास्त के द्रश्टी कौन से स्वास्त को ठीक करने वाला समय है और आध्यात्मिक ताम है यदि आप जाना चाहते हैं तो आध्यात्मिक कन्या राशी के बारे में बात करते हैं कन्या राशी वालों के लिए कहूंगा कि कही न कहीं घरिलू मदभेद और्गुमेंट्स हो सकते हैं पारिवारिक मदभेद पारिवारिक और्गुमेंट्स पारिवारिक वात विवात यह स्थितियां कहीं न कहीं बन सकती हैं तो मेरा कह कोई गंभीर मुद्दे पर बात कर रहे हैं तो आपको नहीं करना चाहिए इस समय और बहुत जरूरी भी है तो सो समझ के शब्टों का बिल्कुल ऐसा करें कि लिख लीजिए आप लिटरली एक बार क्या हुआ कि कि एक वेक्ति का उन्होंने अपनी कुल्ली मुझे दिखाई और उनके पिताजी को उनको कंविंस करना था उनकी उम्र कोई बहुत कम नहीं थी थी थाटी सेवन थाटी एट वर्ष के वह वेक्ति थे जिन्होंने मुझे अपने पिताजी को कंविंस करना था किसी बात को ले कर लेकिन मुझे यह लगा कि आपके लिए ना कन्विंसिंग के योग बहुत अच्छे बन नहीं रहे हैं और हो सकता है कि आप कुछ बोलें तो उससे तनाव और पढ़ जाए तो उन्होंने क्या नहीं सर में को बहुत जरुड़ी है नहीं तो नहीं हो पाएगा परिवार टूट परिखिए और लिख करके दीजिए और उज्ड़ पिताजी चो कि अच्छे पोस्ट पर थे तो तो वो अपनी ज़्यादा चलाते थे या जो भी रहा होगा उनके पिताजी के अपने प्कण आपिगॉर्ध होगा जो भी नहा होगा तो उन्होंने कहBA ठीक है सर उन्होंने उ करना अराम से लिखना हे लेना उसी लेटर ज़े दू लगादिया पिक दो दिन लगा देना तिन लगा लेकिन अच्छे से सोच लिकना। है उठाजने उपाई भी गिने और दुस्तमतरra और फिर उसके बाद में उन्होंने वो लेटर दिया अपने पिता जी को जब कि रहते साथ में थे चार-पास दिन बाद उनका उन्होंने अपोइंटमेंट लिया मेरे मेनेजर को बोल करके तो उन्होंने का सर्फ पापा मान गए और यह तो अलग बगग असंभव जैसा है तो मैंने का दिखो वायोंने तो काम किया उसों किया लेंकिन जो टैक्ट है लिखने का इसने भी काम किया आपके लिए तो वो बात मुझे अच्छनक आद आगई तो आपके लिए करन्याराश सब बगेरा आगया है बहुत कॉमन लिकिन हो गया कागस पर लिखने का अभी भी एक अलग इमोशन है वो इमोशन को हम समझते नहीं कागस पर लिख करके दीजिए और मनाईए देखिएगा बहुत लाव आपको देखने को मिलेगा इस दोस्तों का मिलना जुलना हो सकता है, नए दोस्त बन सकते हैं, पुरानों के साथ मद्वेद अर्कुमेट्स हो सकता है और नए दोस्त आपके बन सकते हैं और साथी साथ आर्थिक द्रिष्टिकों से कन्या राशी वानुकले समय अच्छा है, आर्थिक इस्तिति आपकी अच्छी रहेगी, मजबूत रहेगी और इदि कहीं आप निवेश करना चाहरे हैं, तो निवेश भी आपका बहुत अच्छा होगा, ये निवेश आपको बहु मैनत कीजिए, मैनत कीजिए, मैनत कीजिए, और सफल बनिये, कन्या राशी, कन्या के बाद में तुला राशी के बारे में बात करते हैं, तुला राशी वालों के लिए कहांगा कि आप को आपकी संपत्ती में, इन्वेस्मेंट्स में, सेलिंग्स में लाब देखने को मिलेग हाँ यह समय आपकी आपके investments को और जादा बढ़ा सकता है यह संपत्ति को बढ़ा सकता है जिसे आपने plot लिया था तो plot आपने लिया था एक example की बाद के लिए 100 रुपय का तो अभी आप बोलेंगे कि यार एक साल हुआ है और मेरा plot जो है वो 700 का हो गया या 130 का हो गया तो ऐसी स्थितिया कहीं न कहीं कुझे आपके साथ बंतीवी नजर आती है तो एक बहुत अच्छी बात है इस समय आपके संपत्ति बढ़ेगी investment आपको ले मैंने investment किया था 10,000 रुपे का वो investment जो है अभी एक साल में 12,000 रुपे हो गया तो ऐसे कुछ आपको बहुत अच्छे रुटन्स देखने को मिलेंगे अपनी संपत्ति पर या अपने investments पर और इस समय भी आप निवेश करेंगे तो वो निवेश आपको लाप देंगे फैदा देंगे तो और उन उत्देश्यों के लिए यात्रा कीजिए हो सकता है नौकरी का उत्देश्यों हो सकता है बिजनस का उत्देश्यों हो सकता है पढ़ाय लिखाई का उत्देश्यों हो सकता है परिवार के साथ रूमने फिर जाने का उत्देश्यों हो सकता है मना शांती लेने का कर रहे हैं यात्राइं कीजिए आपको यात्राओं के लाब मिलेंगे पारिवरीक द्रश्टिकोंड से यह समय अच्छा समय हैं पारिवरीक इस्तिया और अच्छी रहेंगी और इंक्रिमेंट, एप्रेजल, प्रमोशन के यदि आप इचुक हैं, चाहते हैं तो ये भी आपको मिले ऐसा मुझे आपके लिए तुरा राशी वालों के यहां पर बंदावा नजर आता है तो इस समय का लाब उठाईए इस समय का फायदा उठाईए महनत तो कर, नहीं है महनत कीजिए और सफन बनिये देखिए महनत, मैं जोतिश हूँ लेकिन मैं भाके वादी नजरी के खिलाफ हूँ भाके वादी नजरी का मतलब यह कि मेरे किस्मत में होगा तो होगा नहीं तो क्या मतलब है नहीं जी अभी मैं भोजन करके डिनर करके आपके सामने बैठा हूं रात में वीडियो बना रहा हूं तो मेरी किस्मत में था तो मैंने डिनर किया नहीं ऐसा नहीं है मैं आफिस में था आफिस में मुझे काम ज़ादा था काम को मैंने छोड़ा और डिनर करने गया और फिर वापस आ करके ये वीडियो मैं बना रहे फिर लगा तो मैं यदि यो काम को न छोड़ता तो मैं भूखा रहता तो अब ये मेरे कर्म पर भी निर्वड था कि मेरे भागय में थाली थी लेकिन मैंने उसके लिए कर्म किया तो ये वाला विशे जो है ये भागय वाती नजरिया नहीं है ये कर्म कर्म प्रधाम तो है है कर्म के साथ भागय है तो कर्म और भागय दोनों को मानते हुए आप आ सफलताओं के योग बनते हुए नजर आते हैं। आप जो भी कारे करते हैं, उस कारे में आपको सफलता मिलेगी। और बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। देखिए, सबके अपने अपने लक्ष होते हैं। विशेश तोर पर ये समय पढ़ाई लिखाई को लेकर ये आपका लक्ष है, तो उसमें आपको लाब दिलवाएगा। पढ़ाई लिखाई, स्टुडेंट्स के लिए ये समय जाब अच्छा है। एक बात जरूर नेगेटिव मुझे दिखती है कि वाद विवाद हो सकता है। मदभेद हो सकते हैं, और्गुमेंट्स हो सकते हैं परिवार में। ये बात से आपको बचकर रहने के जरूरत है। अलगाव हो सकते हैं, और्गुमेंट्स हो सकते हैं। आपको गलत समझा जा सकता है, आप किसी को गलत साबित कर सकते हैं या फिर आपको साबित किया जा सकता है, और साबित करने का मतलब यह नहीं कि जेन हो जाएगी, घर परिवार में यह होता है, कि तुम गलत हो, गलत हो, बस खतम, आप उससे कुछ होने वाला कुछ नहीं है, ल और अपने लक्ष, आपका जो भी लक्ष है, नौकरी लक्ष है, वैफसाय लक्ष है, आपका लक्ष, पढ़ाई लिखाई है, जो भी आपका लक्ष है, उस लक्ष में लगिए, भवन, भुमी, गाड़ी, वागन, यदि आप खरिदना चाहते हैं, खरिद सकते हैं, बनाना चा कीजिए और पहले यदो नीभीश करके रखा था सफलता की यज़ी हो तो तो उन कार्यों में आपको लाग मिलें ओसा हाँ यह बात ज़रूर है कि करना चाहते हूं खल यह कि 오른 उसकी आप की दया वी और उसके लायगम लायखी तो इन्य तो शादी करना है और 17 साल के उम्र है हां शादी करना नौकरी करता ही नहीं है यह लड़का लड़कया नौकरी नहीं करता है शाधी हो जाएक शाधी हो जाएगी हम तो लायग भी होना चाहिए तो निसब में आप जिस चीज के लिए अपनी तो यह आपको मिलगे वर्शिक राशी, वर्शिक राशी के बारे में बात करते हैं, धनु राशी वालों के लिए कहूंगा कि यश में व्रद्धी के योग बनते हुए नजर आते हैं, यश बढ़ेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, व्रद्धी होगी, उत्साह बढ़ेगा, ते को एक बहुत अच्छी सफल होता है उसे शुरुवात में उस सफलता की जब उसके शुरुवात की थी उसके लिए महनत की थी या स्ट्रगल किया था तो उस समय उसको उत्साह था और उत्साह के साथ को आगे बढ़ा और उत्साह के साथ जब आगे बढ़ता है तो उसको सफलता मिल जाती है शुरी हन मतलब काम अविश्य होगा कि विशेश हर्ष हो रहा है विशेश हर्ष मतलब उत्सा जिसको भी विशेश हर्ष होता है काम को करने के लिए उसको उत्सा होता है लेकिन ये बाद जरूर है कि प्रभु साथ में हो भाग्य भी साथ में हो श्री राम जी भग्मान श्री हनवान ज साथ के साथ में थे तो काम हो पाया तो उत्साह के साथ साथ हम को अकसर सलाह भी लेते रहना चाहिए और सिख्ते भी रहना चाहिए लेकिन आपके लिए धनु राशिवा लोगे लेका हूँगा कि आप इस समय जो कारी करेंगे उसमें आपको लाब मिलेगा सिंखते रहिए भवन भुमें गाड़ी वह हम यदि आप खरीदना चाहते हैं बनाना चाहते तो खरीद सकते हैं बना सकते हैं और आपको उसका लाब भी देखने को मिलेगा यह बहुत अच्छी बात है पदमें व्रत्धी होगी पढ़ाई लिखाई करते हैं आप जो भी कारी करते हैं उन कारियों में आपको लाब देखने को मिलेगा तो और और लाब का समय है ये और और उत्साह का समय है ये और और कुछ दिलवाने का समय है ये और और सफलता का समय है तो और और महनत कीजिए बस पोजिटीव रहिए खुश रहिए महानत कीजये metat THEseason के बाूद के बाद मगर राशी के बारे में बात करते हैं मकर राशी वालियों के लिए करचे जाधा होंगे अपने खर्चोंस पर संहियं बढ़ते हैं, अपने खर्चों पर काबू रखें, एक बात, दूसरी बात, व्यर्थ का तनाव रह सकता है, कहीं ऐसा ना हो जाए, ऐसा हो गया तो क्या होगा, कहीं वैसा ना हो जाए, वैसा हो गया तो क्या होगा, इस प्रकार के स्थित्या हो सकती है, मन में एक प्रकार का भ आप यदि पारिबरिक इस्तियों को सुधारना चाहते हैं, सुधार सकते हैं, स्वास्त ठीक करना चाहते हैं, जो भी आपका लक्ष है, उस लक्ष को लेकर रहें, यदि आप कुछ करना चाहने हैं, तो आपको लाग मिलेगा, विशेश तोर पर पढ़ाय लिखाई, और कैरिय फ्रिद्र और परिवार इस रष्टी कोण से बात करता हूं इंट मखर राशी मक़र राशी के बारे में बात करते हैं कुम राशी वालों के लिए पर नंति योग बंते में नजर आते हैं पद में व्रद्धी होगी मान सम्मान बढ़ेगा आपकी वहावाही बढ़ेगी आप जो कर रहे हैं उसमें आपको सफ़ता मिलेगी कि मांगलिक कारे मांगलिक प्रसंग के योगी है अभी मैंने व्रश्व राशी वालों के लिए कहा था यही पाग गई थी कि अधार्मिक कार्यक्रम आयजीद करवार जीसे और होना चाहिए मैं मैं इसके खिलाफ नहीं बिल्कुल होना चाहिए खिलाफ वाली बात इसलिए आईती है कि खर्चा बहुत ज्यादा खर्चा मुझे पसंद नहीं है ठीक है सब की अपने अपने जीवन हैं सब अपने अपने तरह से जीते हैं यात्राओं के योग बंते में पर इंतजार मत कीजिए आप लग जाईए और आपको वो चीज मिलेगी कुम राशी के बाद में मिन राशी के बारे में बात करते हैं मिन राशी वालोगे ने कहँए एक विवाद कर ने कहिनकि हो सकता है वाद वीवाद के स्तितिया बन सकती है caller खलत समझा है यह बाद जरूर है लेकिन हां यदि हम नौकरी वेबसाइब प्रोफिशन और पढ़ाई लिखाई के दिश्टिकॉन से बात करें तो यह समय आपको सफलता दिलवाएगा मतलब exam देने जा रहे हैं तो अच्छा results आएगा नौकरी लगने जा रहे हैं लग सकते हैं नौकरी में क्रिमेंट और प्रोफिशन चाहते हैं यह हो सकता है तो ऐसा के दिक कुछ आप कर रहे हैं या करने जा रहे हैं तो जरूर से आपको उसका लाब देखने को मिलेगा तो ये वक्त मीन राशी वालों को सफ़ता दिलवाने वाला है लेकिन फिर भी कही न कहीं घर परिवार के दरिश्टिकोंट से मदभेद और्गुमेंट्स हो या तनाव के स्तिती बने ऐसा भी हो सकता है तो इस बात पर ध्यान देजेए ठीक है तो यहां पर हम चर्चा की है मे्ष राशे से लेकर के मीन राशी तक जो भी आपक रशी ती उस राशीक के आधा पर मैंने आपको समझे है कि आपके लिए यह सेकल नुए यह साफ्टाह राशीफल हे घटली होरसकों के बारे में मैं आपको समझाया है. मुझे विच्वाहस से कि आपने बाद समझ में हैं हई होगी. । इस आपताई है कि राशी फ़ल पसंद आया होगा. यदि इस आपता ही राशी फल पसंद आया है तो मुझे बताईएगा. भाभaz धनिवाद! फिर मिलते आने होने विडियोस में तब तक लिए आज किसमें हम से विदा चाहता हूँ जय श्री सिताराम